जो हमारा next topic है reduce the levels का वो है diffraction grating diffraction grating diffraction करवाने का एक device है पहले हम diffraction को समझे लिए इसको diffraction भी पढ़ते हैं और diffraction भी पढ़ते हैं दोनों ठीक हैं यह समझें कि experiment है यह source of light है इसके सामने आपने कोई obstacle रख दिया कोई गेंद रख दी सामने आपने एक screen रख ली पूरा कमरे में तारी की है यह सिर्फ समझा है टॉर्च मारने light पर सही है तो ball के उपर से जो रोशनी गुजरेगी वो screen को क्या कर देगी रोशन ओपर भी ओर लेकिन जो रोशनी बॉल से टक राएगी बॉल उसको रोख लेगा तो आपको सामने screen पर क्या नजर आएगा साया तो screen पर हमें साया क्यों नजर आता है क्योंकि obstacle या रुकावट जो है वो रोशनी को क्या करता है रोख लेता है सही है यह object बड़ा है यह obstacle लार्ज है अब इसी तरह का experiment हम करें इस obstacle को छोटा करने है बहुत छोटा है एक्च्वल में इससे भी छोटा है इस case में भी यही होना चाहिए कि obstacle के सामने साया बनना चाहिए और उपर क्या होनी चाहिए रोशनी आप पता नहीं धूर से आपको नजर आ रहा है याँ इवने center में इसके dot मनाया है जो सफैद है सही है तो इस छोटे obstacle के center में एक bright spot है यह bright spot कोई भी चले इसको इस जूम करने है अगर यहाँ कोई bright spot आ जाता है तो वो कैसे मुमकिन है नहीं आज आता है फर्ज करें आता है तो वो कैसे मुमकिन है इसका मलब भी वहाँ रोशनी आई है न कौन सी रोशनी तो यह रोशनी center में दर्म्यान में कैसे पहुंच गई इसका मलब भी इस object ने इसको bend किया है इस object ने इसको bend किया है यह जो रोशनी की शुआई सीरी जा रही है यह सीरी नहीं जा रही है यह क्या हो जाती है bend हो जाती है और center में जाके मिल जाती है इसलिए center में कैना जराता है रोशन आपको समझाने के लिए यहां मैं बना रहा हूँ यानि यह जो इसके किनारों से टकराती है उटकराने के बाद बैंड हो जाती है सीरी सामने जाके नहीं टकराती इसलिए मैं सेंटर में के नज़र आएगा ब्रॉइट अगर यह अबजेक्ट बहुत छोटा होगा सही है इसी तरह अब इसके रास्ते में कोई अपर्चर या स्लिट अपर्चर वोई होल को कहते है जैसे यंग डबल स्लिट एक्सपरिमेंट में हमने दो स्लिट लिये थे तो यह स्लिट का साइज अगर बढ़ा होगा तो रोशनी सीधा जाके स्क्रीन से टकरा जाएगी कि स्लिट का साइज छोटा होना चाहिए स्लिट का साइज जब छोटा होगा तो यह रोशनी फैलने लग जाएगी सही है यह फैल किस वह से रही है साइज छोटा होने की वज़ा से तो यंग double slit experiment में या interference करवाने की condition ये भी है, कि slits का साथ बहुत छोटा होना चाहिए, ये definition इसको कहते है, diffraction या diffraction, किस चीज़को, bending and spreading of light around an obstacle or aperture is called diffraction, bend होना और स्फेल जाना light का, किस के गिर्द, किसी रुकावट की वाय से या किसी aperture की वाय से, इसको क्या कहते है, diffraction, diffraction या diffraction effects are large, ये आपको clear नज़र आएंगे, बहुत ज्यादा वाजय हो जाएगा, कब, if size of obstacle or aperture is equal to or less than wavelength of light, ये जो aperture ये object का size है, ये wavelength of light के बराबर या इससे कम, इससे थोड़ा सा बढ़ा हो, फिर भी थोड़ा बहुत नज़र आएगा, बहुत बढ़ हो तो बिल्कुल पता, जैसे इस case में, sound की example देके आप लें, diffraction को समझने के लिए, अगर मैं अपने सामने कोई object रख दूँ, बहुत बढ़ा, वो मुझे छुपा ले, लकडी का या ball बढ़ी कोई रख दूँ, और मैं यहां से बोलू, मेरी आवाज अब तक पहुंचेगी पहुंचेगी न, हाला कि मेरी आवाज को तो रोग लेना चाहिए उसको, क्यों से पहुंच रही है, आवाज, band हो रही है, उससे टकरा के, band हो के आप तक पहुंच रही है, सही है, तो यह diffraction तमाम waves में होता है, particles में नहीं होता, particles एक दूसरे से आके टकरा जाते हैं, particles तो, waves में होता है, particles में, reflection भी waves में होता है, particles में नहीं होता, reflection भी waves में होता है, particles में, इसी तरह diffraction भी waves में होता है, particles में, ठीक है, next lecture में फिर वो topic पढ़ेंगे,